साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं। साध संगत जी, माता पिता का अदृश्य आशीर्वाद ही ईश्वर की कृपा दृष्टि है। इसीलिए घर पर बैठे जीवित माता पिता की खूब सेवा करें, क्योंकि इससे बड़ी कोई सेवा नहीं, कोई धर्म नहीं। और आज की साखी इसी विषय पर आधारित है। चलिए साखी सुनते हैं। साध संगत जी, बीच सड़क के किनारे एक लैंप पोस्ट के नीचे एक बूढ़े बाबा को देखकर लोग तरह तरह की बातें बना रहे थे। दुबले पतले से वो बाबा रोज इसी तरह से आकर मुंह नीचे किए हुए बैठे मिलते थे। एक बार एक युवा राहगीर ने उन बाबा से पूछा कि अरे बाबा, आप कौन हैं और आप यहाँ रोज क्यों बैठ जाते हो, और आपके पास ये जो बोरा है, इस बोरे में क्या है? अब उस बूढ़े बाबा ने राहगीर के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। वो राहगीर भी वहां से चला गया। साध संगत जी, कुछ दिनों तक ऐसा ही क्रम चलता रहा। एक दिन फिर उस राहगीर ने उस बूढ़े बाबा से पूछा कि बाबा, आप बताते क्यों नहीं कि आप कौन हो और आप यहाँ क्यों बैठते हो? बूढ़े बाबा ने उस राहगीर की तरफ देखते हुए कहा कि मैं एक लुहार था। सालों मैंने लोहे को तपाया और उसको अलग अलग आकार में ढाला है। अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ और मेरे बेटे ने मुझे घर से निकाल दिया, ये कहकर कि मैं मुफ्त की रोटी तोड़ रहा हूँ। इसीलिए जब मेरा बेटा घर में होता है तो मैं यहाँ पर बैठ जाता हूँ, इसी इंतजार में कि काश मेरी बूढ़ी हड्डियों में फिर से जान आ जाए। और इतना कहकर वो बूढ़े बाबा उदास हो गए। साध संगत जी, उस बूढ़े बाबा में राहगीर को अपने दादाजी की तस्वीर दिखाई दे रही थी। उस राहगीर के दादाजी भी उसे लगा कि ऐसी ही अवस्था में होंगे। चार साल पहले जब उस राहगीर के दादाजी उनके घर पर रहने आए थे तो उसके दादाजी कितने खुशहाल दिखाई दे रहे थे, क्योंकि वो अपने बड़े बेटे के घर पर रहने के लिए आए थे। और आस पड़ोस में जो कोई भी उस राहगीर के दादाजी से पूछता तो वो बड़े फक्र से कहते थे कि मैं तो किसान हूँ और मैं खेती बाड़ी करता हूँ और मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ, क्योंकि मेरे खेतों में फसल भी बहुत अच्छी होती है और यहाँ मैं अपने बच्चों को भी फलते फूलते हुए देखता हूँ, तो मुझे लगता है कि ये बच्चे भी मेरी ही मेहनत से बने हैं। अब उनका बड़ा बेटा यानी कि उस राहगीर के पिताजी जब अपने पिता की ये बात सुनते तो उन्हें बड़ा क्रोध आता था, उनकी बोहें तन जाती थी।
सबके सामने तो वो राहगीर के पिता राहगीर के दादाजी से कुछ नहीं कहते थे, पर घर आकर उन्होंने अपने पिता से कहा कि बाबा, आप तो जैसे गांव से तय करके ही आए हैं कि आप मेरी नाक कटवा कर ही दम लेंगे। आपको क्या जरूरत थी ये कहने की कि आप किसान हो, और आपने ये कैसे कह दिया कि मैं आपकी मेहनत से बना हूं और आज मैं जो भी हूं वो मेरी नहीं आपकी मेहनत है। अगर आपको यही सब करना था तो चले जाइए गांव वापस, मेरे घर मूंग दलने क्यों आ गए हो। साध संगत जी, बूढ़े पिता अपने बेटे की बातों को चुपचाप सुनते रहे और नम आंखों से बिना कुछ खाए पिए ही सो गए। सुबह जब हुई तो देखा कि वो घर पर नहीं थे, तलाशने पर कहीं नहीं मिले। जब घर में उनके सामान को टटोला तो देखा गया कि घर से वो खाली हाथ ही गए थे और उनके कपड़े वाला बक्सा भी वहीं मौजूद था। जब उनके बक्से को खोलकर देखा गया तो उसमें एक चिट्ठी पड़ी थी जिसमें लिखा हुआ था कि मेरे प्यारे बेटे, मुझे पता था कि तुम मेरा बक्सा जरूर देखोगे, ये जानने के लिए कि मेरे बक्से में क्या है। तुम्हें हमेशा मुझ पर शक था कि जरूर मैंने अपनी सारी जमा पूंजी इस बक्से में रखी है, पर मेरे बच्चे, मैं अब तक इसीलिए खामोश रहा क्योंकि मुझे लगा कि तुम दुखी हो जाओगे ये जानकर कि तुमने जब अपने इस मकान के लिए मुझसे पैसे मांगे थे तब उस दौरान मैंने अपना खेत बेच दिया था और आज उस बात को आठ साल हो गए हैं। मैं गांव में मेहनत मजदूरी करके अपना गुजारा कर रहा था और तुम तो जानते ही हो, गांव के सभी लोग तुम्हें जानते हैं और वो ये भी जानते हैं कि तुम शहर में एक बहुत बड़े आदमी बन गए हो और मेरी माली हालत भी उनसे छिपी हुई नहीं थी। और वो किशन काका है ना, अरे वही पड़ोस वाले, तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम अपने बेटे के पास क्यों नहीं चले जाते, आखिर तुम्हारा बेटा ही तुम्हारी देखभाल करेगा। तुम्हारा छोटा बेटा तो विदेश चला गया और वो लौट कर ही नहीं आया। किशन काका ने ही मुझे चार जोड़ी कपड़े दिलवाए और यहाँ आने की टिकट करवाई। बेटा, मेरे आने से तुमको तकलीफ हुई ये जानकर मुझे बड़ा दुख हुआ, मुझे माफ कर देना और अब मैं जा रहा हूँ, कहाँ जाऊंगा मुझे नहीं पता। तेरे पिता। अब ये पढ़कर उस राहगीर के पिता की आंखों से आंसू बहने लगे, पर बहुत देर हो गई थी क्योंकि उनके पिता जा चुके थे। उन्होंने पुलिस में खबर कर दी, पर राहगीर के दादाजी की कोई भी खोज खबर नहीं मिल पाई। अब उस राहगीर को उन बाबा को देखते हुए अपने दादाजी की याद आ गई। उसको लगा कि उसके दादाजी भी ऐसे ही लावारिस की तरह कहीं घूम रहे होंगे। साध संगत जी, राहगीर ने उस बूढ़े बाबा की तरफ देखा जो स्ट्रीट लैंप के नीचे अपनी लकड़ी के सहारे मुंह लटकाए बैठे हुए थे। थोड़ी ही देर में एक बच्चा दौड़ता भागता हुआ आया और उस बाबा से बोला कि दादा घर चलो, बाबा को चोट लगी है, काम करते वक्त उनके हाथों में हथौड़ा लग गया है। ये सुनते ही उस बाबा की बूढ़ी हड्डियों में जाने कैसे जान आ गई और वो तेज गति से अपने घर की ओर चले गए। उनको अपने घर जाता हुआ देखकर राहगीर उसी ओर देखता रह गया और उसने आकाश की तरफ देखा, मानो वो आकाश से पूछ रहा हो कि बताओ कि मेरे दादाजी कहाँ हैं। पर ये विशाल आकाश कहाँ कब किसी को जवाब देता है। साध संगत जी, माता पिता का अदृश्य आशीर्वाद तो ईश्वर की कृपा होती है। जीवित माता पिता की सेवा मरणोपरांत किए गए पितृकर्म से कहीं ज्यादा उत्तम होती है। जीवन में हम बहुत कुछ महसूस नहीं कर पाते, पर जब तक महसूस करते हैं तब तक वो हमसे बहुत दूर जा चुके होते हैं। आइए इन बूढ़े वृक्षों को जल रूपी स्नेह और सेवा रूपी खाद से संजोकर फिर से युवा, स्वस्थ और हरा भरा करने की एक छोटी सी कोशिश करें। घर पर बैठे जीवित माता पिता की खूब सेवा करें, क्योंकि इससे बड़ी कोई सेवा नहीं, कोई धर्म नहीं। साध संगत जी, हम अपने घरों में बुजुर्गों की अनदेखी अक्सर देखते हैं, लेकिन हमें बुजुर्गों की अनदेखी नहीं करनी चाहिए। अक्सर बच्चे बुजुर्ग माता पिता की समय की कमी का हवाला देकर या निजी मजबूरियों के कारण उन्हें नजरअंदाज करते हैं, किंतु वही बुजुर्ग बच्चों को बिना अनुभव कराए उनको ढेरों आशीर्वाद देते रहते हैं। तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम अपने माता पिता की सेवा करें और उनके साथ कुछ समय बिताएं। उम्मीद करती हूँ कि साखी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने विचार कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साध संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.